हेलो गाईज विल्कम टू मार यूट्यूब चानल आज की वीडियो में हम लोग देखें कि इतना अच्छा टमाइटो का प्लांट हम लोग कैसे गुरो कर सकते और इसके बारे में लोग इनफॉर्मेशन जानेगे कि इसमें कितना मिट्टी भनना कितना बड़ा पॉर्ट चाह है कि इसमें मिट्टी भर रहे और टमाइटो का प्लांट यह होता है उसे हम लोगों को सुभा का 10-8 घंटा तक कर कम से कम दूफ में रखना चाहिए जिससे वह बहुत अच्छा से ग्रोँ करें बहुत कम दिन में ग्रोँ करें मेरा जो टमाइटो का प्लांट था वह बहुत जली ग्रो कर रहिया, इन five six days वह ग्रो कर गया था, तो इसमें उम लोग मिट्टी भर रहे, और जितना बड़ा आप पॉट ले सकते हो इतना बड़ा लीजिए, और आप जितना ज़ादा मिट्टी भर सकते हो इतना ज़ादा मिट्टी भर ये, क्योंकि तमाइटों राच को पूशन चाहिए होता है इसलिए और इसमें मैंने थाइसा खाद भी मिक्स किया है यह थाइस सूप किया है मेरा खाद तो आप लोगों को पता नहीं चल रहा होगा यहां पर हम लोग ने तमाइटों कट कर रहे हैं बड़ा बड़ा पीसेस में जि कि इसे मिट्टी में अच्छा से डाले बिबाह सो और तमाइटों को प्लान गुरो करने के लिए आपलों प्ल् bure आप लोगों को चौड़ा गम्ला लेगना जैसे मैंने लिए जिससे अच्छा से हट सके तो मेरे ख्याल से गाईस यह थोड़ा मिट्टी हो ज्यादा हो गया था इसलिए मैंने इसमें मिट्टी कम कड़के फिर से डाल रहा हूं इसमें टमाइट हूं है तो हम दोग इसके उपर मिट्टी डाले गए अच्छा से कि वह उसमें ज्यादा सीट्स नहीं था इसलिए मैं हटा के दुसरा वाला लगाया हूं तो इसमें अब मैं मिट्टी भर रहा हूं अच्छा से इससे बहुत अच्छा से लगाना चाहिए और यह बहुत जली उख जाता है और यह सबसे easy method है ग्रोटा माइटो को ग्रह करने का अजिए मुझे भी पता ने चल रहा था कि शम्ममें डाला है कि नहीं लिकिनました मुझे यादा मैंने इसमें और जैल्राइज अए अब इसम्म आपी जाल रहें अच्छा से अच्छा से पानी दालना है कि बहुत सारा सीथ से तो मैं अच्छा से पानी डाल दिया हूँ अब चलिए गाइस इसे हम लोग रखते हैं कहीं पर अच्छा जगह से जहां पर सुभे का आथ से दस घंटे तक का डायरेक्ट से लाइट आए तो वाईज यहां पर डायरेक्ट से लाइट आता है आज से दस घंटे तक का तो बाई बाई गाईज मिलते अगली वीडियो में